हेलो नमस्ते friends, welcome to my channel creator Amita. तो आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ अपने इस वीडियो में एक बहुत प्यारी सी potlibag जिसे आप देख रहे हैं। ये देखिए इसकी ये जो टजल्स हैं और ये देखिए राउंड शेप में ये पर्ल की हेल्प से हमने ये डोरी इसमें कंबाइन कर दी है। तो ये पर्स कैसे बनता है चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड सबसे पहले हम ये कपड़ा ले लेंगे अपने फैब्रिक को, जिस फैब्रिक को पर हमको अपना पर्स बनाना है। ये देखिए मैंने ट्वेंटी इंच का ये अपना फैब्रिक ले लिया है और जो इसकी लेंथ है वो मैंने वो मैंने टेन इंच ली है। और ये देखिए जो लाइनिंग है इसकी, ये मैंने मैचिंग की टू पार्ट में रखी है और बीच में मैं एक कैनवास रखूँगी। प्रेस वाला आता है, इसको फैब्रिक में आयरन कर देंगे तो वो चिपक जाता है। अब देखिए हम अपने इस कपड़े को उल्टा करके इस तरह से यहाँ पे हम ऊपर की तरफ सिलाई कर लेंगे। ये देखिए, और इसको इस तरह से पलट लेंगे। ये देखिए ऊपर की तरफ हमने सिलाई कर ली है। अब हम इसको नीचे से ऊपर की तरफ इस तरह से, जिस तरह से आप देख रहे हैं, इस तरह से रख के हम इसको सिल देंगे साइड में। ये देखिए यहाँ पर से हम सिलाई दे देंगे। ये देखिए तो हमने सिलाई देकर इसको पलट दिया है। ये देखिए अब हम इसके ऊपर पार्ट में ये लेस से लगाएंगे। ये बीच में मैंने ये ट्रायंगल वाली आ, जो गोटा पट्टी वाली लेस आती है उसको रखा है फिनिशिंग के लिए, और नीचे की तरफ ये लेस लगाई है। लेस लगाने से पहले फ्रेंड्स ये हम दो इंच नीचे इसी लेस के नीचे, ये देखिए जो दो आप ये सिलाई की लाइन देख रहे हैं, इस तरह से हमें ये सिलाई कर लेनी है, जिसमें हमें अपनी डोरी डालनी है बैग को क्लोज करने के लिए। वो आगे देखेंगे, लेकिन ये जो स्टिच है दो, ये हमें इस तरह से चला लेनी है। अब नीचे की तरफ हम ये इंची टेप से मार्क करके और नीचे की जितनी गुलाई है उसको हम इस तरह से इंची टेप से नाप लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमारी ये नाइनटीन इंच गोलाई आई है। अब हमने इस कपड़े पर इस तरह से कैनवास आयरन कर लिया था, उसको इस तरह से हम चिपका लेंगे और उस पर फोर फोल्ड करके इस तरह से शेप दे देंगे। नाइनटीन इंच में ये फाइव इंच पे हमने ये रखा है, उधर से बीचों बीच से करके हमने फाइव इंच रखा और ये देखिए इसकी गोल गोल कटिंग कर ली।
अब इसके ऊपर नीचे की तरफ भी हम एक लाइनिंग लगाएंगे, तो उसकी भी कटिंग कर लेते हैं। और इसके ऊपर हम ये एक स्टिच दे देंगे, जिससे हमारा कपड़ा जो है फैब्रिक इधर उधर नहीं होएगा। ये देखिए, अब हमने जो ये हमारा सीक्वेंस वाला कपड़ा है जिसको हमें ऊपर रखना है, इस पर हम ये इस तरह से रख के इसको भी गोलाई में कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए कटिंग कर ली है और इस पर भी एक स्टिच डाल देंगे, जिससे ये कपड़ा इधर उधर नहीं होगा। और बीचों बीच में इस तरह से सेट करके ये देखिए सिलाई करते जाएंगे। ये देखिए धीरे धीरे इस तरह से पूरी हमने सिलाई कर ली है। इस तरह से ये हमारी परफेक्ट फिटिंग आ गई है। ये देखिए इस तरह से। अब हम इसको पलट लेंगे, दिखाते हैं आपको। ये देखिए ये साइड में हमने इसको पलट लिया है। अब हम इसके ये आउटर पकड़ के इस तरह से इस पर स्टिच सिलाई कर देंगे, जिससे जो अंदर की जो मार्जिन वाला पार्ट है वो अंदर दब जाएगा और ये हमारी काफ़ी अच्छी फिनिशिंग भी आ जाएगी। और ये देखिए गोलाई काफ़ी अच्छे से बैठ जाएगी। ये देखिए अब हमने ये नीचे की तरफ ही उसी स्टिच पे लेस लगा लेनी है। ये देखिए नीचे की तरफ जहां हमने ये गोलाई में स्टिच की थी उसी के ऊपर हमने ये लेस लगा ली है। अब एक चिमटी की हेल्प से हम इसमें धागा डालेंगे। यही वाली दो स्टिच मैं आपको पीछे बता रही थी जो डोरी डालने के लिए हमें चला लेनी थी ऊपर से दो इंच पे। और ये इस तरह से हम जो हमने बीच में दो सिलाई चलाई थी उस पर इस तरह से इसके अंदर डोरी डाल लेंगे। ये देखिए एक तरफ हमने इधर से ले जाके अब दूसरी तरफ इस साइड से लेके और इसी साइड को निकाल लेंगे, तो एक उधर से डोरी हो जाएगी और एक इधर से डोरी, जिसको हम जब टाइट करेंगे तो वो दोनों तरफ से बैग हमारा बंद हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए इसका पूरा लुक ये आएगा। अब बचे हुए कपड़े में हम ये स्क्वायर शेप इस तरह से करके दो स्क्वायर शेप कटिंग कर लेंगे।
ये देखिए, अब इसके थ्री साइड में हम इस तरह से स्टिचिंग कर देंगे। देखिए दोनों स्क्वायर्स को मैंने कटिंग कर लिया है। अब जो ये मेरे पास लाइनिंग का कपड़ा था, इसको छोटी छोटी सी कटिंग करके मैंने इसी के अंदर इसको फिल कर दिया है। ये देखिए, और इसको साइड से फिल करके इस तरह से फिल करके सुई धागे की हेल्प से हम इसकी आउटर को लॉक कर देंगे। ये देखिए, तो हमारे दोनों स्क्वायर कंप्लीट हो गए हैं। अब हम इसको इस डोरी में इस तरह से लटकन में एडजस्ट कर लेंगे। ये देखिए, मैंने बीड्स की हेल्प से ये डोरी और लटकन कंप्लीट कर लिए हैं। तो तैयार है, हो गया है हमारा ये potlibag. तो कैसा लगा आपको potlibag कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और कोई क्वेरीज़ हों तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो इसी तरह की न्यू न्यू पोटली बैग्स और क्रिएटिविटी की न्यू न्यू वीडियोस देखने और सीखने के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब वाला बटन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और चैनल पर विज़िट करेंगे तो आपको क्रिएटिविटी की नई नई वीडियोस काफ़ी तरह की देखने को मिल जाएंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।